Hello everyone, welcome back to gardening fire. मैं मीनाक्षी मान दिल्ली से। और फ्रेंड्स, आज ये जो प्लांट्स आप देख रहे हैं ये है Devil's backbone और इसे Pedilenthus भी बोलते हैं। आज इस प्लांट की केयर और propagation के बारे में बात करेंगे। बहुत ही हार्डी प्लांट होता है ये और विंटर में इसकी जो है सारी लीव्स गिर जाती हैं। देखिए ये विंटर के बाद का व्यू है। इस टाइम पे इसकी जो है पत्तियां सारी गिर चुकी हैं, नई नई ग्रोथ जो है आ रही है, नई पत्तियां निकल रही हैं। तो मैं इस प्लांट की रिपोर्टिंग भी करूंगी क्योंकि इस प्लांट को दो से तीन साल हो चुके हैं सिर्फ इस छः इंच के गमले में, छः से भी कम इंच का गमला है ये। और इसमें ये सिर्फ मैंने तीन से चार कटिंग्स लगाई थी और cutting से ही ये प्लांट इतना ज़्यादा ग्रोथ पर है। ये प्लांट इतना हार्डी है कि इसकी जो है केयर करने की भी ज़रूरत नहीं होती है। बिना केयर के ये प्लांट आपके पास सालों साल चलेगा, कभी नहीं मरता ये प्लांट। अगर आप बिगिनर्स हैं तो इस प्लांट को ज़रूर लगाइएगा। इसकी रिपोर्टिंग में मैं वर्मी कंपोस्ट और ये थोड़ी नीम की खली ली है, इसका ही प्रयोग करूँगी। और जो रिपोर्टिंग शौक से बचाने के लिए और ज़्यादातर पत्तियों को चमकदार बनाने के लिए हम एप्सम सॉल्ट का यूज़ करते हैं। इसको मैग्नीशियम सल्फेट भी कहा जाता है। ये कई कलर रंगों में भी मिलता है, ज़्यादातर ये वाइट में ही आता है। आप इसको कहीं से भी परचेज़ कर सकते हैं, ऑनलाइन शॉपिंग में आपको ये आसानी से मिल जाएगा। ये देखिए इसकी रूट्स इतनी बाउंड हो चुकी हैं कि अब इसकी ग्रोथ जो है इस प्लांटर में रुक चुकी थी, तो इस वजह से मुझे इस प्लांट की रिपोर्टिंग करनी पड़ रही है ताकि अच्छी ग्रोथ के लिए इसको और न्यूट्रिशन के लिए हम इसमें खाद डाल सकें। ये प्लांट इतना हार्डी होता है कि आप इसकी अगर छोटी सी भी cutting लगा देंगे ना, ये आसानी से चल जाता है। बहुत ही आराम से इसकी cutting लग जाती है। और गर्मियों में भी अगर इस प्लांट को आप एक हफ्ते भी पानी नहीं देंगे ना तो ये प्लांट कभी नहीं मरता है। मेरे पास इसके कई ऐसे प्लांट हैं जिनकी मैं केयर भी नहीं करती हूँ, ऐसे ही हैं, उनमें कभी-कभी पानी भी नहीं डल पाता और वे प्लांट कभी नहीं मरते, बिल्कुल ऐसे ही उनकी ग्रोथ इतनी अच्छी अपने आप ही होती रहती है। इस प्लांट की कई वैरायटी होती हैं, एक ग्रीन वैरायटी है और ये जो है वेरीगेटेड है, इसकी पत्तियां जो हैं वाइट और ग्रीन में होती है। देखिए फ्रेंड्स, ये फ्लावर मैं कहीं से लाई थी और मुझे पता नहीं है ये किस चीज़ का फ्लावर है। प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा ये किस चीज़ का फ्लावर है। और इसकी शायद सब्जियां भी बनती हैं इस फ्लावर की, लेकिन नाम मुझे नहीं पता है, तो इसलिए आपको अगर पता है तो ये प्लांट जो है किस चीज़ का है, किस चीज़ का फ्लावर है, बताइएगा ज़रूर।